बेटा बबलू, मैं इस बार तुझे एक भी पटाखा नहीं दिलाने वाला। कालू जी, आप मेरे बबलू को पटाखे दिलाने से क्यों मना कर रहे हैं? सभी के बच्चे पटाखे जलाएंगे तो मेरा बबलू क्या उनका मुंह देखेगा? भूल गई गौरी जी, पिछली बार इसने कबूतर की पूंछ में पटाखा जला दिया था और बेचारे कबूतर की पूंछ ही जल गई थी। आप उस कबूतर का अभी तक दुख मना रहे हैं, मैं तो कब का भूल गई। चुप करके मेरे बेटे को ढेर सारे पटाखे दिला लाइए, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। ये फिर से कोई ना कोई शैतानी जरूर करेगा, देख लेना गौरी कौवी।
कालू तो गोरी से बहुत डरता था, इसलिए बबलू को पटाखे दिलाने चला जाता है।
पापा पापा, मुझे सबसे बड़ा वाला रॉकेट चाहिए और सबसे तेज आवाज वाला पटाखा भी। बबलू बेटे, आप अभी बच्चे हो और तुम्हें बच्चों वाले ही छोटे पटाखे लेने चाहिए, ना कि रॉकेट जैसे पटाखे। पापा, अगर आप मुझे मेरे मनपसंद पटाखे नहीं दिलाएंगे तो मैं आपकी शिकायत मम्मा से कर दूंगा।
कालू कौवा तो बबलू की ऐसी बातें सुनकर डर जाता है और बबलू को ढेर सारे मनपसंद पटाखे दिला देता है। बबलू तो बहुत खुश हो जाता है और मन ही मन सोचने लगता है,
इस बार तो कबूतर अंकल को अच्छा ही सबक सिखाऊंगा। पिछली बार जरा सी पूंछ क्या जल गई, पूरा हंगामा ही कर दिया। और उस टुन्नू अंकल की तो खैर नहीं, बड़ा ही बढ़ चढ़कर मुझे भाषण दिए जा रहा था।
फिर वह दोनों पटाखे खरीदकर अपने घर आ जाते हैं।
आ गया मेरा बेटा, पापा ने आपको किसी चीज के लिए रोका तो नहीं? नहीं मम्मा, मैंने ढेर सारे पटाखे खरीदे हैं, इस बार तो उस कबूतर अंकल की खैर नहीं।
ऐसा कहकर बबलू घर से बाहर चला जाता है।
देख लीजिए गौरी, ये सिर्फ शैतानी करने के लिए ही पटाखे लाया है, आप इसे बिल्कुल नहीं रोकती। चुप कर जाओ कालू जी, मुझे किसी से कोई डर नहीं लगता। मेरा बेटा बिल्कुल मुझ पर गया है, डरपोक तो आप ही बहुत हो। मिट्ठू अंकल, आपने कबूतर अंकल को कहीं देखा है? मैं कब से उन्हें ढूंढ रहा हूँ।
अभी नदी पर जाते हुए देखा मैंने, शायद पानी पीने गया है। वैसे बबलू, तुम्हें कबूतर अंकल से क्या काम है?
मठाई मठाई दी है मम्मा ने उनके लिए, अब मैं जा रहा हूँ।
फिर बबलू कबूतर के पास चला जाता है।
अंकल जी नमस्ते।
नमस्ते बबलू नमस्ते। क्या तुम आज भी कोई शैतानी करने आए हो?
नहीं कबूतर अंकल, आप हमेशा ऐसा ही क्यों सोचते हो? मैं तो आपके लिए मिठाई लाया हूँ जो मम्मा ने आपके लिए दी थी और कहा था अंकल को पिछली बार के लिए सॉरी कहना।
यह सुनकर कबूतर मिठाई ले लेता है। ठीक है बबलू बेटा, आगे से कोई शैतानी मत करना।
ठीक है अंकल, आज के बाद मैं कोई शैतानी नहीं करूँगा। पहले आप मिठाई तो खाइए।
जैसे ही कबूतर मिठाई का डब्बा खोलता है, एक जोरदार धमाका कबूतर के मुंह पर हो जाता है। मार दिया रे मार दिया, इस बबलू के बच्चे ने फिर से मार दिया, कोई मेरी मदद करो।
आया ना मजा मिठाई खाकर, खाओ खाओ मजे से खाओ। अब मैं टुन्नू अंकल को ढूंढता हूँ, सबसे बड़ा दुश्मन तो वो ही है मेरा।
बेचारा कबूतर तो घायल हो जाता है और बबलू टुन्नू को ढूंढने के लिए निकल जाता है।
दूर रहो बबलू, आप कोई ना कोई शैतानी जरूर करते हो, आप कभी नहीं सुधरने वाले। अंकल जी, आप ऐसा क्यों बोल रहे हो? पिछली बार आपने मुझे जो भी कुछ सिखाया था वो मुझे अभी तक याद है, इसीलिए मैंने तो पटाखे खरीदे ही नहीं। बेटा, ये तो बहुत अच्छी बात है, आपने मेरी बातों का मान रखा। अब मैं चलता हूँ, गुड्डू के लिए मिठाई लानी है। अरे अंकल जी, आपको बाजार से मिठाई लाने की कोई जरूरत नहीं है, मैं आपको मिठाई देने ही तो आया हूँ। इस बार पटाखे नहीं लिए, इसीलिए तो मिठाई बांट रहा हूँ।
यह सुनकर तो टुन्नू चिड़ा मिठाई ले लेता है और अपने घर चला जाता है। टुन्नू जी, बड़ी जल्दी आ गई मिठाई लेकर, अपने जंगल में ही कोई दुकान खुली है क्या?
नहीं नहीं टोनी, ये मिठाई तो मुझे बबलू ने दी है और मेरी पिछली बार की अच्छी बातें उसे अभी तक याद हैं। सॉरी बोल रहा था मुझे।
टुन्नू जी, मुझे नहीं लगता उस गौरी का बेटा इतनी जल्दी सुधर जाएगा। मम्मा, मिठाई तो खोलो, आखिर मैं कब से इंतजार कर रहा हूँ। टोनी जैसे ही मिठाई का डब्बा खोलती है, उसके मुंह पर भी एक जोरदार धमाका हो जाता है। टुन्नू के ज्यादा पास होने की वजह से वो भी घायल हो जाता है। मैंने कहा था वो गोरी का बेटा कभी नहीं सुधरने वाला और आप उसकी बातों में आ गए।
मुझे बहुत दर्द हो रहा है टोनी जी, पहले हमें अपना इलाज करवाना चाहिए। चलो जल्दी, वरना हमारा सारा खून बह जाएगा।
फिर वह दोनों उल्लू डॉक्टर के पास चले जाते हैं, जहां उल्लू कबूतर का इलाज कर रहा था। अरे टुन्नू भाई, आप दोनों को एक जैसी चोटें कैसे लगी? फिर टुन्नू कबूतर को सारी बातें बताता है। ठीक ऐसा ही उसने मेरे साथ किया, अब हमें क्या करना चाहिए टुन्नू यार, गोरी कौवी तो कुछ भी नहीं सुनती। नहीं कबूतर भैया, हम ऐसे चुप नहीं रह सकते, हमें गोरी कौवी को बताना ही पड़ेगा। आखिर क्या हाल बना दिया है उसके बेटे ने हमारा।
ऐसा कहकर वे तीनों गोरी कौवी के घर चले जाते हैं, जहां बबलू बाहर बड़े बड़े धमाके कर रहा था और उन तीनों को देखकर जोर जोर से हंसने लगता है। गोरी कौवी, ये देखिए आपके बेटे ने हमारा क्या हाल कर दिया, झूठ बोलकर हमें मिठाई के डब्बे में पटाखे दे दिए।
अब बच्चा शैतानी नहीं करेगा तो क्या हम बड़े लोग करेंगे?
गोरी जी, ये कोई छोटी शैतानी नहीं है जो आप ऐसा कह रही हो, इससे किसी की जान भी जा सकती थी।
मरा तो कोई भी नहीं है, मुझे तो तीनों जिंदा ही दिख रहे हैं। और अब चले जाओ यहाँ से, दिए जलाने का समय हो रहा है, मुझे तंग क्यों कर रहे हो? छोटे से बच्चे की शिकायत लेकर आने में तुम्हें शर्म नहीं आई?
गोरी की इतनी कड़वी बातें सुनकर वे तीनों अपने अपने घर चले जाते हैं और गोरी बबलू को दिए जलाने के लिए आवाज लगाती है।
अरे बबलू बेटा, अपने पापा के साथ दिए जलवा दे, आखिर पूरी रात पटाखे ही फोड़ता रहेगा। मम्मा, आज तो मजा ही आ गया, कितने पटाखे फोड़े हैं मैंने। बेटा, मुझे भी बड़ा मजा आया उस टोनी का मुंह देखकर, दीपावली पर तूने तो खुशी कर दिया।
माँ बेटा ऐसे बातें करते करते दिए जलाने लगते हैं और बबलू पटाखों की थैली एक दिए के पास रखकर ही भूल जाता है और धीरे धीरे आग पटाखों की थैली में लग जाती है और कई सारे जोरदार धमाके गोरी कौवी के पास ही हो जाते हैं।
मार दिया रे मार दिया, इस बबलू ने तो मुझे भी मार दिया। और चढ़ाओ इसे सर पर, तुम्हारे लिए तो मुझे मजा ही आ गया। कालू जी, आप मुझे ही क्यों सुना रहे हो? यह सब तो बबलू के कारण हुआ है। हाँ गौरी जी, यह सब बबलू के कारण ही हुआ है, पर जब बबलू दूसरे पक्षियों को चोट पहुंचा रहा था तब तो आपको बड़ा मजा आ रहा था, लेकिन अब जब तुम्हें चोट लगी है तो आप क्यों चीख रही हो? मुझे माफ कर दो कालू जी, मैंने ही बबलू को सर पर चढ़ाया था, मुझे मेरे किए पर बहुत पछतावा है।
और इस तरह से गोरी कौवी को अपनी गलती का साफ साफ अंदाजा हो जाता है और वह दूसरे पक्षियों के लिए भी बहुत शर्मिंदा थी। प्यारे दोस्तों, आप सभी को हमारी तरफ से दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं।